Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज की इस वीडियो सेशन में हम 12 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, अब आप daily one liner PDF format में डाउनलोड कर सकते हैं हमारी current affairs funda ऐप से। जो भी हम डेली आपको current affairs पढ़ाते हैं उनको वन लाइनर फॉर्मेट में अब हम प्रोवाइड करा रहे हैं। तो इसके लिए आपको हमारी current affairs funda app install करनी है और वहाँ से ये डेली करंट डेली वन लाइनर का आपको सेक्शन मिल जाएगा, तो वहाँ से आप पीडीएफ्स अपनी डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप हमारा वन ईयर कोर्स चाहते हैं, पीडीएफ कोर्स, जिसमें एक्सप्लेनेशन भी होती है हमारी Daily current affairs की, तो उसका लिंक भी आपको हमारी ऐप पर ही मिल जाएगा। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस पीडीएफ कोर्स संबंधित, तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Which country recently appointed Gabriel Attal as its prime minister? हाल ही में किस देश ने गैब्रियल एटल को अपना प्रधानमंत्री नियुक्त किया है? ऑप्शंस हैं लातविया, फ्रांस, सर्बिया या फिर आइसलैंड। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Which edition of the Vibrant Gujarat Global Summit was recently inaugurated by PM Narendra Modi? Vibrant Gujarat Global Summit के किस संस्करण का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा हाल ही में किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है, टेंथ एडिशन। आपको जानना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट का टेंथ एडिशन हाल ही में महात्मा मंदिर गांधीनगर में इनॉग्रेट किया है। इस साल वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट 2024 का थीम रहेगा गेटवे टू द फ्यूचर. आपको बता दें इस समिट में 34 partner countries and 16 partner organisations participate कर रही हैं। साथ ही ministry of development of north eastern region भी इस प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहा है, जो भी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको शोकेस करने के लिए। आपको जानना चाहिए कि यूनाइटेड अरब अमीरात के प्रेसिडेंट, साथ ही अबू धाबी के रूरल शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान, ये चीफ गेस्ट रहे हैं इस वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट के।
वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट की शुरुआत साल 2003 में हुई थी जब नरेंद्र मोदी यहाँ के सीएम थे गुजरात के। बाकी आपको जानना चाहिए इसी दौरान प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ग्लोबल फिनटेक फोरम को भी हाल ही में अटेंड किया है गिफ्ट सिटी में। When is the National Youth Day celebrated? राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 12 जनवरी। नेशनल यूथ डे जिसे विवेकानंद जयंती के नाम से भी जाना जाता है, ये हर साल 12 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। आपको बता दें साल उन्नीस सौ चौरासी में 1984 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसीजन लिया कि जो स्वामी विवेकानंद जी का बर्थडे है 12 जनवरी को, इसे नेशनल यूथ डे के तौर पर हम मनाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी अवसर पर यानी कि 12 जनवरी को नेशनल यूथ फेस्टिवल 2024 को इनोग्रेट किया है नासिक महाराष्ट्र में, और थीम रहा है माई भारत विकसित भारत at 2047 by the youth for the youth. आपको एक और डे के बारे में जानना चाहिए जो कि 10 जनवरी को मनाया जाता है, यह है वर्ल्ड हिंदी डे या फिर विश्व हिंदी दिवस। आप सभी जानते हैं हिंदी जो कि देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखी गई है, ये one of the 22 scheduled languages है हमारी कंट्री की और ऑफिशियल लैंग्वेज भी है यूनियन गवर्नमेंट की इंग्लिश के साथ साथ। और वर्ल्ड हिंदी डे 2024 का थीम रहा है Hindi bridging traditional knowledge and artificial intelligence. आपको बता दें फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस ये नागपुर महाराष्ट्र में हुई थी 1975 में और इनोग्रेट की गई थी तब की प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी द्वारा। साल 2006 में prime minister prime minister Manmohan Singh ने अनाउंस किया कि 10 जनवरी को वर्ल्ड हिंदी डे मनाया जाएगा हर साल। The Square Kilometre Array SKA is associated with which field of science? Square Kilometre Array SKA विज्ञान के किस क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है एस्ट्रोनॉमी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपना अप्रूवल दे दिया है कि भारत जो एक इंटरनेशनल मेगा साइंस प्रोजेक्ट है जिसका नाम स्क्वायर किलोमीटर एरे है SKA, इसका मेंबर बनेगा और इसके लिए भारत 1250 करोड़ रुपए का कंट्रीब्यूशन भी इस प्रोजेक्ट में देगा। तो इस तरह से जो SKAO observatory है उसका फुल मेंबर भारत बन जाता है। आपको जानना चाहिए कि ये जो SKA observatory है नेक्स्ट सेवन ईयर के लिए इसमें जो है फंडिंग प्रोवाइड कराएगा भारत और जॉइंटली फंडेड होगा ये department of atomic energy and department of science and technology, जिसमें कि जो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी है ये लीड एजेंसी रहेगा। अगर हम बात करें इस स्क्वायर किलोमीटर एरे की तो ये एक state of the art mega science international facility है जिसके तहत world's biggest and most sensitive radio telescope को बनाया जा रहा है। और दो लोकेशन है इसकी, एक तो ऑस्ट्रेलिया में है जो कि SKA लो है यानी कि स्क्वायर किलोमीटर एरे लो, और दूसरी लोकेशन है साउथ अफ्रीका SKA mid. साथ ही इसका जो ऑपरेशनल हेडक्वार्टर्स होगा ये Jodrell Bank Observatory United Kingdom में होगा। ये तीनों लोकेशंस आप याद रखिएगा।
और आपको जानना चाहिए कि भारत इसमें कंट्रीब्यूशन करता है 2014 से 2020 में जब इसका डिज़ाइन किया जा रहा था। एक लीड रोल भारत ने यहाँ पर अदा किया है टेलीस्कोप मैनेजर सिस्टम को बनाने में, डिजाइन करने में। Renowned music maestro Ustad Rashid Khan who passed away recently belong to which gharana? प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद राशिद खान जिनका हाल में निधन हो गया, किस घराने से थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, रामपुर सहसवान घराना। देखिए जाने माने संगीतकार उस्ताद राशिद खान, इनका हाल ही में 55 की एज में निधन हो गया है। आपको बता दें ये इंडियन क्लासिकल म्यूजिशियन रहे हैं, हिंदुस्तानी ट्रेडिशन से संबंधित, और रामपुर सहसवान घराना से ये आते थे। पद्मश्री और संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड इनको साल 2006 में प्राप्त हुआ। वहीं साल 2022 में पद्म भूषण से इन्हें सम्मानित किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा in the field of art. और ओबिचुरीज देख लेते हैं जो हाल ही में हुई है। जाने माने Hindi and Bhojpuri poet, lyricist and litterateur Pandit Hariram Haribhaiya Dwivedi, इनका हाल ही में 87 की एज में निधन हो गया। जाने माने जर्मन एक्टर क्रिस्टियन ओलिवर, इनका 51 की एज में निधन हुआ। फ्रांस बेकेनबर्ग, जिन्होंने वर्ल्ड कप जीता है जर्मनी के लिए as a footballer and coach के रूप में भी, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है 78 की एज में। मैरियो ज़ैगलो, ये ब्राज़ील के world cup winning football player and coach रहे हैं, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है 92 की एज में। Who recently broke the women's 5 kilometer world record at the Cursa dels Nassos road race in Barcelona? हाल ही में बार्सिलोना में Cursa dels Nassos road race में महिलाओं का 5 किलोमीटर विश्व रिकॉर्ड किसने तोड़ा? सही आंसर ऑप्शन बी है बेट्रिस सिबेट। देखिए केन्या की हैं बेट्रिस सिबेट, इन्होंने women's world 5 kilometre record तोड़ा है Cursa del Nassos road race जो कि बार्सिलोना में हुई है। तो उन्होंने 14 मिनट 13 सेकंड्स लिए हैं और इससे पहले ही रिकॉर्ड था यूथो, यूथोपिया की स्वेनबेर तेफरी के पास, तो 16 सेकंड जो है इन्होंने कम लिए हैं इस रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए। Which Indian state has become the first to map all 784 accident prone sites using the Mappls app for road safety? कौन सा भारतीय राज्य सड़क सुरक्षा के लिए मैपल्स ऐप का उपयोग करके सभी सात सौ चौरासी दुर्घटना प्रवण स्थलों को मैप करने वाला पहला राज्य बन गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है पंजाब। देखिए Punjab police map my India के साथ मिलकर जो है राज्य में जितने भी सात सौ चौरासी एक्सीडेंट ब्लैक स्पॉट्स हैं जहाँ पर एक्सीडेंट अमूमन हो जाते हैं, तो उनको जो है एक उनको उनकी मैपिंग कर दी है अपनी मैपल्स ऐप पर। इसी के साथ पंजाब पहला राज्य बन गया है जिसने सभी एक्सीडेंट प्रोन साइट्स को मैप किया है। तो अब जो भी कम्यूटर्स हैं, जैसे ही वो किसी एक्सीडेंट प्रोन एरिया के पास पहुंचेंगे तो 100 मीटर की दूरी पर एक वॉइस मैसेज उनको सुनाई देगा, ब्लैक स्पॉट 100 मीटर दी दूरी ते है।
Which company won the CII National Award for Excellence in Water Management? किस कंपनी ने जल प्रबंधन में उत्कृष्टता के लिए सीआईआई राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन बी है हीरो मोटोकॉर्प। देखिए हीरो मोटोकॉर्प की जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है गुड़गांव, यहाँ इन्होंने, इसने इस गुड़गांव फैसिलिटी ने CII National Award for Excellence in Water Management जीता है। टॉप पोजीशन इन्होंने सिक्योर की है with in the fence category. और आपको एक और न्यूज़ जाननी चाहिए टाटा पे, ठीक है, टाटा पे को हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस मिल गया है, जो कि गूगल पे, रेजर पे और कैश फ्री को भी मिल चुका है। Which Indian state has launched the nation's first ever report and meeting management portal? किस भारतीय राज्य ने देश का पहला रिपोर्ट और मीटिंग प्रबंधन पोर्टल लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है हिमाचल प्रदेश। आपको जानना चाहिए कि department of digital technology and governance Himachal Pradesh, इन्होंने देश का पहला report management portal and meeting management portal launch किया है। तो जो भी अब जो ये आरएमपी है यानी कि रिपोर्ट मैनेजमेंट पोर्टल, तो जो भी अलग अलग रिपोर्ट्स हैं across departments, boards and corporations, उनको सेंड कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं ऑनलाइन। एमएमपी यानी कि मीटिंग मैनेजमेंट पोर्टल क्या है, एक कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन है for issuing meeting notices and proceedings. Meeting करानी है, उसकी प्रोसेसिंग के बारे में सब सूचना मिल सकती है। In which Indian state is Adidas establishing its first and only global capacity center in Asia outside of China? Adidas चीन के बाहर एशिया में अपना पहला और एकमात्र वैश्विक क्षमता केंद्र किस भारतीय राज्य में स्थापित कर रहा है? सही आंसर ऑप्शन बी तमिलनाडु है। आपको जानना चाहिए कि Adidas first and only global capacity centre in Asia outside China को सेटअप कर रहा है भारत में, कहाँ? चेन्नई, तमिलनाडु में। यानी कि एक एशिया में एकमात्र चाइना में इनका जो है ग्लोबल कैपेसिटी सेंटर है। तो अब एशिया में चाइना से बाहर इनका दूसरा सेंटर कहाँ होगा? चेन्नई, तमिलनाडु में। तो जर्मन कंपनी एडिडास आप सभी जानते हैं, तो ये अपना global business service hub Chennai में बना रही हैं और अखिल कपूर को इसका लीडर बनाया हुआ है। Which organisations collaborated to develop mobile Aloha humanoid system? किस ऑर्गेनाइजेशन ने एलोहा ह्यूमनॉइड सिस्टम विकसित किया? सही आंसर ऑप्शन डी है Google DeepMind and Stanford University. देखिए Google DeepMind and Stanford University के जो रिसर्चर्स हैं, इन्होंने मोबाइल एलोहा, जो कि एक low cost open source hardware system है फॉर बाईमैनुअल टेली ऑपरेशन, इसे लॉन्च किया है। तो एक ह्यूमनॉइड रोबोट है, रोबोट है, मतलब ह्यूमनॉइड रोबोट मतलब जो ह्यूमन काम करते हैं उस तरह के काम कर सकते हैं, कोई सामान उठाना है, कुछ बनाना है, इस तरह के कार्य कर सकते हैं, कुछ मिक्स करना है।
अच्छा, एक और आपको जानना चाहिए ऑप्टिमस के बारे में, ये इसी आर्टिकल में था तो मैंने सोचा कि आपको बता दूं। ऑप्टिमस क्या है, एक रोबोटिक्स आर्म है एलन मस्क की जो है कंपनी जो है टेस्ला, इसकी। तो पूछ लेते हैं इस तरह की क्वेश्चंस भी, ठीक है। ऑप्टिमस, तो इसने भी पहले एक ह्यूमनॉइड रोबोट बनाया था 2022 में, जिसका नाम बम्बल बी है। Which country has declared snow leopard as its national symbol? किस देश ने हिम तेंदुए को अपना राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है किर्गिस्तान। देखिए किर्गिस्तान ने अब ऑफिशियली डिक्लेयर किया है कि स्नो लेपर्ड, जिसे घोस्ट ऑफ द माउंटेन्स बोलते हैं, ये इनका नेशनल सिंबल होगा। आपको बता दें एंशियंट किर्गिज कल्चर में पैंथेरा उंसिया, यानी कि स्नो लेपर्ड का जो नाम है पैंथेरा उंसिया, ठीक है, ये इनका एक टोटेम एनिमल है, यानी कि एक प्रतीक चिन्ह है, ठीक है। और यहाँ पर जो मानस, इनके लेजेंडरी हीरो को बोलते हैं मानस, तो उनके साथ लिंक्ड है ये स्नो लेपर्ड। और जो इनके कल्चर में, किर्गिज लोगों के कल्चर में snow leopard greatness, nobility, courage, bravery and resilience का प्रतीक है। आपको जानना चाहिए कि साल 2013 में बिश्केक किर्गिस्तान में ही ग्लोबल स्नो लेपर्ड फोरम हुआ था और उस वक्त Bishkek declaration on snow leopard protection भी साइन किया गया था। अच्छा, एशिया में अगर हम बात करें स्नो लेपर्ड्स 12 कंट्रीज़ में पाए जाते हैं, Afghanistan, Bhutan, China, India, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Mongolia, Nepal, Pakistan, Russia, Tajikistan and Uzbekistan. सबसे ज़्यादा जो हैबिटेट है इनका वो है 60% चाइना में, और over 70% of the snow leopards habitat remains unexplored. Who recently set a new world record for singing in the most languages during a single concert in the UAE? हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात में एक संगीत कार्यक्रम के दौरान सर्वाधिक भाषाओं में गाने का नया विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है सुचेता सतीश। देखिए यूएई की बात है, यूएई में एक सुचेत, सुचेता सतीश जो कि केरल से आती हैं, इन्होंने एक रिकॉर्ड अपने नाम किया है सिंगिंग में। इन्होंने एक सिंगल कॉन्सर्ट में सबसे ज़्यादा लैंग्वेजेस में जो है गाने गाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। तो इन्होंने 140 लैंग्वेजेस में जो है गाने गाए हैं, वो भी सिंगल कंसर्ट में, मतलब एक ही साथ। Guinness Book of World Record officially attested to this feat. The remarkable achievement took place at the Indian Consulate Auditorium in Dubai. साथ ही आपको जानना चाहिए British Sikh army medical practitioner हैं ये हरप्रीत चंडी, इन्हें पोलर प्रीत के नाम से भी जाना जाता है। ये फास्टेस्ट वुमेन बन गई हैं टू स्की सोलो अक्रॉस अंटार्कटिका। तो 31 दिन 13 घंटे 19 मिनट में जो है ये अंटार्कटिका में जो इन्होंने स्की की है सोलो।
Who has recently been appointed as the executive director of the Asian Development Bank in Manila? हाल ही में मनीला में एशियाई विकास बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है विकासशील। देखिए ब्यूरोक्रेट विकासशील इन्हें एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है Asian Development Bank Manila Philippines में, और तीन साल की अवधि के लिए ये अपॉइंटमेंट इन्हें मिला है। साथ ही सेंथिल पांडियन सी ये एम्बेसडर परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बन गए हैं भारत के। कहाँ? Permanent mission of India to the World Trade Organization Geneva. तो जेनेवा में डब्ल्यू टी ओ जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पर भारत के परमानेंट या एम्बेसडर रिप्रेजेंटेटिव बन गए हैं। इंडिया के इंदिरा मणि पांडे ये बिम्स्टेक सेक्रेटरी जनरल बने हैं। Which country won the United Cup 2024 title by defeating Poland in finals? किस देश ने पोलैंड में किस देश ने फाइनल में पोलैंड को हराकर यूनाइटेड कप 2024 का खिताब जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है जर्मनी। देखिए जर्मनी ने यूनाइटेड कप टाइटल जीत लिया है दो एक से, पोलैंड को इन्होंने हराया है फाइनल में। कहाँ खेला गया? सिडनी में। तो हर एक राउंड जो है तीन मैचेस हुए, men singles, women singles and mix doubles. बात हो रही है यहाँ पर टेनिस की। तो जो जर्मनी के अलेक्जेंडर ज़्वेरेव हैं, इन्होंने पोलैंड के हर्बर्ट हुरकैच को हराया और मेन सिंगल्स टाइटल जीता। फिर उसके बाद जो अगला मैच हुआ विमेन सिंगल्स फाइनल, उसमें पोलैंड की ईगा स्वियाटेक ने जो है एंजेलिक केर्बर जो जर्मनी की है इन्हें हरा दिया। ठीक है, तो वन वन की बराबरी हो गई। उसके बाद फिर मिक्स डबल इवेंट हुआ, यहाँ पर अलेक्जेंडर ज़्वेरेव और लौरा सिगमुंड जर्मनी, इन्होंने जो है पोलैंड की जोड़ी को हराया। तो इसके साथ दो एक की बढ़त हो गई और इन्होंने ये फाइनल जीत लिया। Which space agency recently tested a hundred watt class polymer electrolyte membrane fuel cell based power system? हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने hundred watt class polymer electrolyte membrane fuel cell आधारित पावर सिस्टम का परीक्षण किया? सही आंसर ऑप्शन बी इसरो है। देखिए इसरो ने हाल ही में hundred watt class polymer electrolyte membrane fuel cell based power system को जो है टेस्ट किया है अब इसके ऑर्बिटल प्लेटफॉर्म POEM three में, जिसे कि लॉन्च किया गया था P S L V C fifty eight के साथ एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को। The objective of the experiment was to assess polymer electrolyte membrane fuel cell operation in space and to collect data to facilitate the design of system for future missions. During the short duration test on board POEM, POEM का मतलब है PSLV Orbital Experimental Module. 180 watt power was generated from hydrogen and oxygen gases stored on, on board in high pressure vessels. The fuel cell designed by the Vikram Sarabhai Space Center is a precursor, precursor to the future power system for space station. और आपको जानना चाहिए भारत ने एक टारगेट बनाया कि 2035 तक जो है स्पेस स्टेशन को जो है भारत सेटअप करेगा लो अर्थ ऑर्बिट में।
What is the new minimum capital requirement set by Reserve Bank of India for small finance banks? Small finance बैंकों के लिए भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा निर्धारित नई आवश्यक न्यूनतम पूंजी कितनी है? सही आंसर ऑप्शन सी है 200 करोड़ रुपए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है बैंकिंग वालों के लिए। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट है स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए उसे 200 करोड़ रुपए किया है और साथ ही ये भी कहा है कि पेमेंट्स बैंक यदि स्मॉल फाइनेंस बैंक में अपग्रेड होना चाहते हैं तो हो सकते हैं। और जो प्राइमरी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हैं जो चाहते हैं कि स्मॉल फाइनेंस बैंक हम बन जाएं, उनके लिए जो इनिशियल रिक्वायरमेंट है नेटवर्थ की वो 100 करोड़ रुपए रहेगी, जिसे कि अगले पाँच सालों के अंदर 200 करोड़ रुपए बढ़ा दिया जाएगा। पेमेंट्स बैंक अप्लाई कर सकते हैं कि वो स्मॉल फाइनेंस बैंक में बनना चाहते हैं, ठीक है, पर उससे पहले उन्हें पाँच साल पेमेंट्स बैंक के तौर पर कार्य करना होगा। साथ ही आपको जानना चाहिए हाल ही में फिनो पेमेंट्स बैंक ने ऑलरेडी अप्लाई किया है कि हमें स्मॉल फाइनेंस बैंक का लाइसेंस दे दीजिए। अच्छा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो ये स्मॉल फाइनेंस बैंक किससे संबंधित गाइडलाइंस हैं ये 27 नवंबर 2014 में लॉन्च की थी पहले लास्ट बार। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Name is the name the biggest cattle fair in Asia, Sonepur Mela, Bihar. Which company is considered the world's largest cryptocurrency exchange, Binance. The President of India, Draupadi Murmu, graced the Lakhpati Didi Sammelan at which place? Jaisalmer, Rajasthan. Which sports body banned transgender cricketers from participating in women's cricket at the highest level, International Cricket Council. Who became the first Indian women cricketer to complete the double of 1000 runs and 100 wickets in T20 internationals? Answer is Deepti Sharma. आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। How many tiger reserve does India have? India will set up Bharat Park in which country? 10th century Kadamba inscription written in Kannada Sanskrit recently found in which state? Who chairs the Committee for Prevention and Regulation of Misleading Advertisement in coaching sector? How many cities are covered by the National Clean Air Program, which seeks to reduce average particulate matter concentration by 40% by 2026? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य ही बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की कोशिश किया कीजिए, यही आपसे रिक्वेस्ट रहती है। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, हमारे current affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे current affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.